हेलो नमस्ते, मेरा नाम है हर्षिता और शुरू हो चुका है The Cinema Show. चलिए फटाफट बताते हैं एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़ी आज की बड़ी खबरें। अमेजॉन प्राइम वीडियो की much awaited series the Lord of the Rings the Rings of Power का टीजर आ गया है। इस फैंटेसी फिक्शन सीरीज के आठ एपिसोड्स को दो सितंबर से देखा जा सकेगा। मार्वल स्टूडियो की अपकमिंग फिल्म Doctor Strange 2 का ट्रेलर आ गया है। रिपोर्ट्स हैं कि Benedict Cumberbatch की इस फिल्म में टॉम क्रूज, जॉन क्रॉसिंस्की जैसे स्टार्स कैमियो कर सकते हैं। छह मई को ये फिल्म थिएटर्स में रिलीज होगी। Ajay Devgn ने ट्विटर के वुड you rather session में Singham 3 को लेकर हिंट दिया। जब उनसे पूछा गया कि क्या वो रीमेक में काम करना पसंद करेंगे या सीक्वल में, तो अजय ने सीक्वल ऑप्शन चुना। उनके बैकग्राउंड में सिंघम का म्यूजिक चल रहा था। अंदाजा लगाया जा रहा है कि जल्द ही Singham 3 को लेकर कोई नई अनाउंसमेंट की जा सकती है। Malayalam film The Great Indian Kitchen का हिंदी रीमेक बनने वाला है। रिपोर्ट्स के मुताबिक जॉय बेबी के डायरेक्शन में बनी इस मूवी के राइट्स को हरमन बवेजा ने खरीदा है। सब कुछ सही रहा तो इस साल जून से फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी। Film maker Deepak Mukut Ruskin Bond की लिखी शॉर्ट स्टोरीज पर एंथोलॉजी फिल्म बनाने वाले हैं। उन्होंने एक वीडियो शेयर कर इस प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट की। फिलहाल ये प्रोजेक्ट प्री प्रोडक्शन मोड में है, जिसकी कास्ट को जल्द अनाउंस किया जाएगा। नवाजुद्दीन सिद्दीकी और नुपुर सेनन की फिल्म नूरानी चेहरा की शूटिंग आज से शुरू हो गई है। इस लव स्टोरी के डायरेक्टर हैं नवनीत सिंह, जो इससे पहले शरीक और यमला पगला दीवाना जैसी फिल्में बना चुके हैं। अमेजॉन प्राइम वीडियो ने international hit series Modern Love के हिंदी वर्जन की अनाउंसमेंट की है। ये शो हिंदी के अलावा तमिल और तेलुगु भाषा में भी बनाया जाएगा। सब कुछ ठीक रहा तो इस साल के अंत तक इसे प्रीमियर किया जा सकता है। थिएटर्स में रिलीज होने के बाद Ranveer Singh की फिल्म 83 अब Netflix और Disney+ Hotstar पर रिलीज होने जा रही है। बताया जा रहा है कि इस महीने के अंत में 83 के हिंदी वर्जन को Netflix पर और तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम वर्जन को Disney+ Hotstar पर रिलीज किया जाएगा। John Abraham फिल्म फोर्स की फ्रेंचाइज पर काम करने वाले हैं। खबर है फिल्म मेकर Vipul Shah के साथ मिलकर वो फोर्स 3 बनाएंगे। फिलहाल इसकी स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है। 2022 के अंत या कहीं 2023 की शुरुआत में ये मूवी फ्लोर पर आ जाएगी। Ravi Teja की अपकमिंग फिल्म Khiladi के मेकर्स पर प्रोड्यूसर Ratan Jain ने कोर्ट केस कर दिया। Ratan Jain का कहना है कि रवि की आने वाली फिल्म Khiladi के मेकर्स ने उनकी परमिशन लिए बिना ही उनकी फिल्म Khiladi के टाइटल का इस्तेमाल किया है। रतन ने दिल्ली हाईकोर्ट में ये शिकायत दर्ज करवाई है। सोशल मीडिया पर इन दिनों एक वीडियो फैल रहा है जिसमें एक छोटी बच्ची Alia Bhatt की फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी के एक सीन को कॉपी करती दिख रही है। इस वीडियो पर कंगना ने अपना गुस्सा जाहिर किया। इंस्टा स्टोरी पर यह वीडियो शेयर करते हुए कंगना ने लिखा, सरकार को ऐसे सभी पेरेंट्स के खिलाफ सख्त एक्शन लेना चाहिए जो ऐसी फिल्म के प्रमोशन से पैसे कमाने के लिए नाबालिग बच्चों का यौन उत्पीड़न कर रहे हैं, जो एक मशहूर वेश्या और उसके दलाल की बायोपिक है, जिन्होंने अपनी ताकत बढ़ाने के लिए पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को लड़कियां सप्लाई की थीं। महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी जी कृपया इस पर एक्शन लें। कंगना का कहना है कि छोटे बच्चों को ऐसे वीडियोस बनाना, उन्हें इस उम्र में कामुक दिखाया जाना ठीक नहीं। मुंबई के फिल्म सिटी में बने Bigg Boss के सेट पर रविवार को आग लग गई। दमकल की चार गाड़ियां मौके पर पहुंची। बीएमसी ने बताया कि इस आग में किसी को भी चोट नहीं लगी है, मगर आग क्यों लगी थी अभी इस बात का खुलासा नहीं हो पाया है। Deepika Padukone की Gehraiyaan को मिला जुला रिस्पॉन्स मिला है। फिल्म को लेकर सभी अपनी राय दे रहे हैं। Kangana Ranaut ने भी इसका रिव्यू कर डाला। अपनी इंस्टा स्टोरी शेयर करते हुए कंगना ने लिखा, मैं भी मिलेनियल हूँ, लेकिन मैं इस तरह का रोमांस समझती हूँ। अब जो मिलेनियल या मॉडर्न वर्ग होने के नाम पर परोसा जा रहा है, इस तरह का कचरा ना परोसे प्लीज। बुरी फिल्म तो बुरी ही होती है, फिर चाहे जितना अंग प्रदर्शन कर लो या फिर पोर्नोग्राफी दिखा लो, इसके नाम पर फिल्म को नहीं बचाया जा सकता। ये एक बेसिक फैक्ट है, कोई Gehraiyaan वाली बात नहीं। वैसे ये तो कंगना का व्यू पॉइंट है। हमें ये फिल्म कैसी लगी ये जानने के लिए आप Gehraiyaan का रिव्यू हमारे नए चैनल Lallantop Cinema पर देख सकते हैं। Ranbir Kapoor और Alia Bhatt की फिल्म Brahmastra से एक तस्वीर शेयर की गई है, जिसे इंटरनेट पर खूब शेयर किया जा रहा है। फोटो में आलिया रणवीर का हाथ पकड़े हुए नजर आ रही हैं। लंबे समय से बन रही ये मूवी इस साल सितंबर में रिलीज होगी। अपने समय की मशहूर अभिनेत्री मुमताज के कमबैक को लेकर खूब चर्चा है। हाल ही में एक इंस्टाग्राम लाइव सेशन में जब उनसे पूछा गया कि क्या वो बॉलीवुड में कमबैक करेंगी, तो उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं पता कि उन्हें अब कैसे रोल मिलेंगे, मगर सबसे पहले उन्हें अपने पति से परमिशन लेनी पड़ेगी। अगर वो हाँ करेंगे तभी मुमताज बॉलीवुड में कमबैक करेंगी। Ghostbusters फिल्म के डायरेक्टर Ivan Reitman का शनिवार रात निधन हो गया। वे 75 साल के थे। उन्होंने साल 1978 में आई फिल्म एनिमल हाउस को प्रोड्यूस भी किया था। उन्हें उनकी फिल्मों के लिए दो बार ऑस्कर नॉमिनेशन दिया गया था। Ajay Devgn की एक्शन सीरीज रुद्रा का ट्रेलर आज आ गया है। ये ब्रिटिश टीवी सीरीज लूथर का हिंदी अडेप्टेशन है। इसी सीरीज से Ajay Devgn अपना डिजिटल डेब्यू भी करने जा रहे हैं। रुद्रा को 4 मार्च से Disney+ Hotstar पर देखा जा सकेगा। तो बस आज की बड़ी खबरें इतनी ही। बट वीडियो खत्म करने के पहले एक जरूरी सूचना है। 16 फरवरी से फिर शुरू हो रही है क्रिप्टो करेंसी की क्लास, मतलब एक नया पैसा सीजन 2। आपके तमाम सवालों के जवाब, चिंताओं का निदान और शंकाओं का समाधान एक ही जगह पर। देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।
इंग्लिश वाली कौन सी फिल्में पक्के से देखनी है ये बताओ।
जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें Lallantop Cinema.